Hello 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 बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हो आप सारे के सारे बच्चे? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी बच्चों का आपके अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर जिसका नाम है physicsman. और इस सीरीज के अंदर जिसमें मैं डाल रहा हूँ सीक्वेंस के अंदर सारे के सारे लेक्चर्स, मतलब जो भी बच्चे नीट की तैयारी कर रहे हैं, जो भी बच्चे JEE मेंस की तैयारी कर रहे हैं, वो इन लेक्चर्स का भरपूर फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि इन लेक्चर्स को बनाने का जो मकसद है वो आप बच्चों की मेन प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालना है। क्या है बच्चों की मेन प्रॉब्लम? सर हम Physics पढ़ते हैं, Physics समझ में आ जाती है, बट जब हम खुद से न्यूमेरिकल्स करते हैं तो फिर हमसे Physics के क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते। तो अब मैं जो इन लेक्चर्स के अंदर पढ़ा रहा हूँ उसमें दो बातों का मैं बहुत खास ख्याल रख रहा हूँ। एक तो Physics जैसे कि आपको लेंदी लगती है कहीं और आप पढ़ते हो, वो आपको लेंदी ना लगे, क्योंकि उसकी वजह से भी कहीं ना कहीं आपका कॉन्फिडेंस कम होता है। आपको लगता है यार इतना सब कुछ पढ़ना है और उससे इतनी नॉलेज मिलती है और उससे भी फिर इतने से क्वेश्चन सॉल्व हो पाते हैं। तो थोड़ा सा फास्ट ट्रैक पर हम चल रहे हैं और बहुत कम समय के अंदर मेरा एक यूनिक फ्लो है जिसकी वजह से बच्चे मुझे जानते हैं। हम उस फ्लो, उस सीक्वेंस का फायदा उठाते हुए सिलेबस को खत्म करने वाले हैं बहुत कम समय के अंदर, ठीक है। और कुछ इस तरीके से खत्म करने वाले हैं कि आपको कभी भी किसी भी टॉपिक के क्वेश्चंस को करने के अंदर प्रॉब्लम नहीं आएगी। You can check yourself. जैसे आप मेरा कोई लेक्चर देखोगे, उस लेक्चर को देखने के बाद में आप उस टॉपिक के ऊपर रैंडमली क्वेश्चंस करके देखना, किसी भी बुक या किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल से आप देखोगे, पहले जहां पर आपसे 10 में से 2 या 3 सवाल हो पा रहे थे किसी टॉपिक को पढ़ने के बाद में, अब ये जो नंबर है वह ये, ये 7 या 8 सवाल तक पहुंच जाएगा। मतलब इतना आपको डिफरेंस महसूस होगा। और ये मेरी बातों पर विश्वास मत करो, खुद लेक्चर्स देखो और खुद लेक्चर्स देखने के बाद में सवाल ट्राई करो, और फिर अगर आपको सच में लगे कि हाँ यार सर का पढ़ाने का तरीका वाकई यूनिक है, वाकई सर के पढ़ाने का जो आउटपुट है वो बहुत अच्छा है स्टूडेंट्स के लिए, तब आप इन लेक्चर्स को फॉलो करो, ठीक है। बट मैं मेरी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि बच्चों की इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला जाए, क्योंकि इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन शायद कोई नहीं निकाल रहा, ठीक है। कहीं कहीं बहुत ज़्यादा पढ़ाया जा रहा है, इतना ज़्यादा पढ़ाया जा रहा है कि जो एवरेज या बिलो एवरेज बच्चा है वो फॉलो ही नहीं कर सकता। कहीं कहीं पढ़ाया तो जा रहा है, टीचर बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं, बट उसका जो आउटपुट बच्चों के लेवल पर आना चाहिए वो नहीं आ पा रहा, क्योंकि बच्चों को इतना सब कुछ पढ़ने के बाद में यही नहीं पता चलता कि जो क्वेश्चन मेरे सामने आया उस क्वेश्चन में कौन सा हथियार लगाना है। मेरी लैंग्वेज के अंदर अगर अपन बात करें तो कैसे लगाना है, क्या प्रोसीजर रहेगा, कोई क्लैरिटी के साथ में नहीं है, ठीक है। तो ये सब कुछ मैं कोशिश कर रहा हूँ इन लेक्चर्स के अंदर, ठीक है। और हर लेक्चर के अंदर मैं बताता भी हूँ, क्योंकि हर लेक्चर के अंदर नए बच्चे जुड़ते हैं, तो मकसद बताना जरूरी है इन लेक्चर्स को बनाने का, ठीक है। तो आज इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं, chapter number 6 work energy power, lecture number 4। पिछले 3 लेक्चर्स के अंदर आपने मेरे साथ बहुत अच्छे से वर्क को कैलकुलेट करना सीख लिया अलग अलग सिनेरियो के अंदर।
आपने एनर्जी के बारे में पढ़ लिया, आपने तीन बहुत इंपॉर्टेंट हथियारों के बारे में पढ़ा कि काइनेटिक एनर्जी का चेंज नेट वर्क डन के इक्वल होता है, पोटेंशियल एनर्जी का change negative of conservative forces के वर्क के इक्वल होता है, और जो मैकेनिकल एनर्जी का चेंज है वो work done by non conservative forces के इक्वल होता है। और फिर आपने ढेर सारे क्वेश्चंस मेरे साथ में करके देख लिया, आपको पता लग गया कि हाँ यार हथियार जो है वो बहुत पावरफुल है, बहुत क्लैरिटी के साथ में सर ने हमें समझा दिया है कैसा सवाल होगा और उसके अंदर कौन सा हथियार लगेगा। अब हम और आगे बढ़ाते हैं हमारे इस डिस्कशन को, और आज हम दो नए हथियार इकट्ठे करेंगे। एक तो हम जानेंगे पोटेंशियल एनर्जी और force के बीच का रिलेशन, या कह लो पोटेंशियल एनर्जी और Equilibrium की कंडीशन के बीच का रिलेशन। ये बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट है, थोड़ा नया कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसके ऊपर आजकल क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा चांसेस हैं एग्जाम के अंदर पूछे जाने के, बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। इसके बाद में हम लोग Concept of Power के बारे में बात करेंगे और प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन पावर। लो, लोगों को लगता है पावर बहुत सिंपल सी चीज़ है, मतलब ठीक है वर्क की रीड जो है वो पावर है, तो क्या ही क्वेश्चन बनेगा, है ना। मैं आपको बताऊंगा कि पावर के ऊपर कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। And again it is one of those topics जिसको पहले नजरअंदाज करते थे एग्जामिनर्स, अब क्वेश्चंस बनाए जा रहे हैं और एग्जाम्स के अंदर डाले जा रहे हैं। तो आज का लेक्चर अगर मैं कहूँ तो पिछले तीन लेक्चर से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको शुरुआत से लेकर आखिरी तक देखना, कॉपी पेन दिमाग पूरे फोकस के साथ में देखना है, तभी जाके आपको मजा आएगा और आपको एट द एंड बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील होगा, ठीक है। और ऑब्वियसली मेरी क्लास में बैठे हो तो वर्कड आउट एग्जाम्पल्स तो होंगे ही होंगे खूब सारे, है ना। <laughs> तो उसकी तो आपको चिंता करने की आवश्यकता ही नहीं है। अच्छा, आप में से बहुत सारे बच्चे ये भी सोच रहे होंगे कि सर यूट्यूब पे तो सिर्फ लेक्चर्स हैं, हम तो पूरी की पूरी तैयारी आपके साथ करना चाहते हैं, तो हमें तो लेक्चर की पीडीएफ भी चाहिए, हमें तो DPP भी चाहिए, हमें तो DPP इसका सोल्यूशन भी चाहिए, डाउट डिस्कशन सेशंस भी चाहिए, तो ये सब कुछ तो यूट्यूब पे मिल नहीं सकता, तो ये कहाँ मिलेगा? टेलीग्राम पे मिलेगा? नहीं, मैं देखो आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करना चाहता। अगर आप सच में इंटरेस्टेड हो मेरे साथ में नीट और जेईई मेंस की तैयारी करने के लिए, तो मैंने कोशिश करी है सब कुछ एक बहुत ही प्यारे तरीके से एक ही प्लेस पर अरेंज करने की, और वो है मेरी अपनी वेबसाइट www.physicsman.in। इस वेबसाइट को आप एक बार देखो, जाओ और चेकआउट करो। हो सकता है जिस राइट सॉल्यूशन की आप तलाश कर रहे हो वो आपको इस वेबसाइट के ऊपर मिल जाए, ठीक है। चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर, बहुत हो गया प्रमोशन। <laughs> सबसे पहले बात करते हैं force थ्रू पोटेंशियल एनर्जी। अच्छा देखो, अगर मान लो हमें कंजर्वेटिव force दिया हुआ हो, मान लो हमें कंजर्वेटिव force गिवन हो, तो अब की बार हमें गिवन क्या है? हमें गिवन है कंजर्वेटिव force, ठीक है। और हमें क्या निकालना है? हमें चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालना है।
ये तो हमें गिवन है, ठीक है। और इसको एक बार के लिए अपन ले लेते हैं F, है ना, ये हमें गिवन है। और हमें क्या निकालना है, हमें चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालना है, हमें चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालना है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो U final minus U initial, ये हमें फाइंड करना है। कैसे करेंगे सर? बहुत आसान है, आपने ही बताया था, बेसिक डेफिनेशन है कि जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी होता है वो होता है वर्क डन बाय एफ। ये जो कंजर्वेटिव force है ना, इसका वर्क डन निकालो और इसके आगे लगा दो नेगेटिव साइन, ठीक है। और वर्क हमें कैलकुलेट करना आता ही है किसी भी force का, तो इन जनरल हम लोग इंटीग्रेशन यूज कर सकते हैं अगर हमारा force वेरिएबल है तो F dot D R, R कोई सी भी डायरेक्शन हो सकती है ना, from initial position R I to final position R F, मतलब एक्स एक्सिस भी हो सकता है, वाई भी हो सकता है, जेड भी हो सकता है, हमने इन जनरल आर लिख दिया। तो ये तो हमारी स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रॉब्लम है, तो ये तो बन गया हमारा केस नंबर वन। और ऐसी प्रॉब्लम्स तो हमने खूब कर ली, खूब कर ली हमने भाई, वर्क तो हमने खूब कैलकुलेट कर लिया ना, वर्क में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, ठीक। अब इंटरेस्टिंग चीज पता है क्या है कि इसकी उल्टी प्रॉब्लम्स भी बनती है। मतलब उल्टी प्रॉब्लम्स कैसे बनती है, तो ये बनेगा आपका केस नंबर टू। अब की बार आपको गिवन क्या होगा, अब की बार आपको पोटेंशियल एनर्जी गिवन होगा। क्या गिवन होगा? पोटेंशियल एनर्जी। अरे भाई साहब, ठीक है, पोटेंशियल एनर्जी गिवन होगा, ठीक है। अब जो पोटेंशियल एनर्जी है वो आपको दोनों तरीके से गिवन हो सकता है, ठीक है। वो आपको गिवन हो सकता है as a function of R, मतलब जिस डायरेक्शन में आपका force है उसी डायरेक्शन में जो पोजीशन वेक्टर है उसकी फॉर्मेट में आपको पोटेंशियल एनर्जी दी जा सकती है। या फिर दूसरा तरीका और हो सकता है किसी प्लेस पर पोटेंशियल एनर्जी को देने का, वो है उस प्लेस के कोऑर्डिनेट्स एक्स, वाई और जेड, कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में भी आपको पोटेंशियल एनर्जी दी जा सकती है। जैसे मान लो एक एग्जाम्पल तो हमारा ऐसा हुआ, इसका जो एग्जाम्पल है हमारा वो तो कुछ ऐसा हुआ कि हमें पोटेंशियल एनर्जी दे दी गई है U is equal to minus K upon R, तो किसके फॉर्मेट में दे रखी है R, तो यहां पर force जो है वो R की ही डायरेक्शन में है, है ना, सेंट्रल फोर्सेस बोला जाता है। या फिर दूसरा केस ऐसा भी हो सकता है कि हो सकता है हमें पोटेंशियल एनर्जी कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में दे दी जाए, मतलब u हमें दे दिया जाए जैसे x square plus x y plus z square, ऐसा कुछ भी दिया जा सकता है।
कहने का मतलब ये है कि हमें किसी पर्टिकुलर पोजीशन पर पोटेंशियल एनर्जी गिवन होगी, या इसको और टेक्निकली आप बोलना चाहो तो हमें पोटेंशियल एनर्जी का स्पेस के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन गिवन होगा। मतलब ऐसा या फिर ऐसा कोई फॉर्मूला गिवन होगा जिसकी मदद से हम लोग किसी भी प्लेस के ऊपर पोटेंशियल एनर्जी फाइंड आउट कर सकते हैं इन सम कोऑर्डिनेट सिस्टम। ठीक है, तो ये तो हमें दिया होगा, और हमें अब क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, अब हमें force फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब हमें क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा बेटा, हमें force फाइंड आउट करना पड़ेगा। तो अब देखो, आप मेरे साथ में इतने लंबे समय से पढ़ रहे हो तो आपके लिए तो बहुत सिंपल है प्रॉब्लम। हमने कई बार ऐसा किया है, हमने देखा है कि अगर force दे रखा है और पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है तो हमने क्या किया है, इंटीग्रेशन किया है। इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है, एरिया अंडर दी कर्व। अगर उल्टा काम करना हो तो इंटीग्रेशन का भी उल्टा काम करना पड़ेगा, और इंटीग्रेशन का उल्टा काम होता है डिफरेंशिएशन। तो यहां पर हमें पता पड़ गया कि हमारा force जो होगा वो हो जाएगा नेगेटिव, ठीक है, तो वहां पर भी नेगेटिव साइन था, यहां पर भी नेगेटिव साइन आ गया। वहां पर हम इंटीग्रेशन कर रहे थे, यहां पर इंटीग्रेशन का उल्टा काम करेंगे। अब की बार हम पोटेंशियल एनर्जी का आर के रिस्पेक्ट में क्या कर देंगे, डिफरेंशिएशन कर देंगे, खत्म। सर ये तो केस नंबर वन हुआ, इसमें किसके रिस्पेक्ट में करेंगे? यहां तो तीनों ही कोऑर्डिनेट्स की फॉर्म में पोटेंशियल एनर्जी दे रखी है, तो इसको हम कहते हैं ग्रेडियंट फॉर्म। तो ग्रेडियंट फॉर्म में अपन क्या करते हैं, माइनस तो साइन लगाई है, हम पहले पोटेंशियल एनर्जी का एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं तो हमें force का एक्स कंपोनेंट मिल जाता है। फिर हम पोटेंशियल एनर्जी का वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करते हैं तो हमें force का वाई कंपोनेंट मिल जाता है। और फिर हम पोटेंशियल एनर्जी का जेड के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करते हैं और इससे हमें force का जेड कंपोनेंट मिल जाता है। बाहर आपका नेगेटिव साइन ऑलरेडी रखा हुआ है। तो इस तरीके से भी हम लोग force फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये force एफ को फाइंड आउट करने का तरीका है, ठीक है। तो वेक्टर फॉर्म में हमारी force जो है वो हमें यहाँ पर मिल जाती है। तो ये जो प्रॉब्लम है ना, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। क्यों इंटरेस्टिंग है? एक तो ये नई प्रॉब्लम है, पहले इस सिचुएशन के ऊपर क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते थे, क्योंकि पहले ऐसा लगता था कि यार लोगों के लिए कैलकुलस बहुत डिफिकल्ट है, बट अब इतना तो हम इवॉल्व हो चुके हैं कि कैलकुलस हमारे लिए बहुत आसान हो चुकी है। अब कैलकुलस अगर हमारे लिए आसान है तो फिर अब हमारे लिए ये इस टाइप के क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाना बहुत ज़्यादा चांसेस हो गए कि इस तरीके के क्वेश्चंस हमसे पूछे जाए।
तो पहले अच्छे से समझ लो इसको कि अगर force दे रखा हो और चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालना हो तो हम वर्क कैलकुलेट करते हैं यूजिंग इंटीग्रेशन, और अगर उल्टा काम करना हो तो पोटेंशियल एनर्जी दे रखी हो, force निकालना हो तो हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेशन का उल्टा काम डिफरेंशिएशन। अगर आर के रिस्पेक्ट में दे रखा है तो सीधा सीधा आर के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन, और अगर एक्स वाई जेड के रिस्पेक्ट में दे रखा है तो यूजिंग पार्शियल डिफरेंशिएशन, ये वाला फॉर्मूला यूज करके हम लोग force कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, तो जैसे मान लो मैंने जो दो एग्जाम्पल लिए थे इनका आंसर क्या होगा, तो इस वाले एग्जाम्पल के अंदर आपका force कितना हो जाएगा, तो इस वाले एग्जाम्पल के अंदर force हो जाएगा आपका डायरेक्ट आर के फॉर्मेट में है, तो आप क्या करो इसका डिफरेंशिएशन कर दो। तो जब डिफरेंशिएशन करोगे तो माइनस के तो कांस्टेंट है और वन अपॉन आर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, minus one upon R square होता है, minus one upon R square. तो आपका force आ जाएगा के अपॉन आर स्क्वायर, ये आपका आंसर हो जाएगा, है ना। और अगर मान लो इस केस में आपको force निकालना होता, यहां पर आपको force निकालना होता तो आप पार्शियल डिफरेंशिएशन का यूज करते। क्या बताया था मैंने, सबसे पहले नेगेटिव साइन लगा दो, फिर एक ब्रैकेट बना दो, ठीक है। अब इसका u का x के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करो। पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब ये होता है कि जब हम x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं तो y और z को कांस्टेंट ट्रीट करते हैं। तो यहां पर हम जब x के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करेंगे, y और z को हमें कांस्टेंट ट्रीट करना है, तो x स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। X y का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, देखो y तो कांस्टेंट है और x का डिफरेंशिएशन कितना होता है वन, तो सीधा सीधा क्या बचेगा यहां पर, y बचेगा। और z स्क्वायर तो पूरी की पूरी कांस्टेंट टर्म हो गई क्योंकि हम z को कांस्टेंट ट्रीट कर रहे हैं, तो उसका तो ओवरऑल डिफरेंशिएशन कितना हो गया, जीरो। तो ये तो हो गया x के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन, हमने लगा दिया i कैप। फिर उसके बाद में y के रिस्पेक्ट में करते हैं, तो जब y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करेंगे तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा क्योंकि इसको हम कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा x कांस्टेंट है, y का डिफरेंशिएशन वन, तो सिर्फ और सिर्फ बच जाएगा आपका x। और z स्क्वायर का जो डिफरेंशिएशन है वो भी ओवरऑल कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, x और z को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। तो ये y के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन आया, इसके साथ हमने चिपका दिया j कैप। अब z के रिस्पेक्ट में करते हैं तो इसका ओवरऑल डिफरेंशिएशन जीरो हो गया, ठीक है, क्यों, क्योंकि x को कांस्टेंट ट्रीट करना है। इसका ओवरऑल डिफरेंशिएशन जीरो हो गया क्योंकि x और y दोनों कांस्टेंट ट्रीट करने हैं। और z स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, z स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा आपका ट्वाइस ऑफ z और इसके साथ हमने चिपका दिया k कैप। इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, force फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हमें कोई भी पॉइंट दिया जाएगा, जैसे मान लो, ठीक है, हमें बोला जाएगा कि बताओ एट पॉइंट वन कॉमा टू कॉमा वन बताओ कितना होगा force.
तो अब हम इसमें क्या रख देंगे, x की जगह वन, y की जगह टू और z की जगह वन रख देंगे। तो हमारा force जो है वो आ जाएगा, बड़े आसानी से निकाल सकते हो। X की जगह रखा वन और y की जगह रखा टू, तो ये हो जाएगा टू प्लस टू फोर, तो माइनस का फोर टाइम्स आई कैप आ जाएगा। X की जगह क्या रखना है, वन रखना है, तो यहाँ पर माइनस का जे कैप आ जाएगा क्योंकि बाहर माइनस है ना। और z की जगह क्या रखना है, वन रखना है, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका plus twice of k cap. इस तरीके से आप force निकाल सकते हो और फिर चाहो तो फिर इसका मैग्नीट्यूड भी निकाल सकते हो। ऐसी प्रॉब्लम्स आजकल बहुत पूछी जा रही है और अभी मैं आपको फिर इसकी वैरायटी बताऊंगा, बट कम से कम एक बार बेसिक आपको अच्छे से समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, अच्छे से देख लो इसको, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, छोटी सी चीज है, पूरा अच्छे से समझो और फिर उसके बाद में आगे बढ़ो। ठीक है, अभी सिर्फ इतना पकड़ो कि क्या दिया जाएगा और क्या पूछा जाएगा, तो हमें कौन सा हथियार लगाना है। ठीक है, अब अपन करते हैं इसकी जांच पड़ताल, इसके डिफरेंट डिफरेंट कंसेप्ट देखते हैं, कैसी वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम इसके ऊपर बन सकती है। जैसे ये देखो, potential energy of a particle at position x, तो हमें पोटेंशियल एनर्जी गिवन है एक्स के फॉर्मेट में। ठीक है, which of the following is equilibrium position of the particle. तो देखो, जब आपकी पोटेंशियल एनर्जी सिर्फ एक्स की फॉर्म में दी जाए, सिर्फ वाई की फॉर्म में दी जाए, सिर्फ जेड की फॉर्म में दी जाए, तो आपको सिर्फ उसी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है, क्योंकि बाकी दो के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन करोगे तो वो वैसे भी जीरो आ जाएगा। ठीक है, तो हम जब यहां पर force निकालेंगे तो हमारा force जो निकल के आएगा वो कितना आ जाएगा, एफ वेक्टर कितना आ जाएगा, minus d u divided by d x times i cap. जो जे कैप और के कैप वाली टर्म है वो हो जाएगी जीरो। ठीक है, चलो तो निकालते हैं अपन। तो ये आ जाएगा हमारा force F is equal to minus तो है ही है, इसका डिफरेंशिएशन करते हैं तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन हो जाएगा टू एक्स और माइनस फाइव एक्स का डिफरेंशिएशन हो जाएगा माइनस का फाइव टाइम्स आई कैप। इतना हमारा force आ जाएगा। अब हमसे पूछा गया which of the following is equilibrium position. तो मैंने आपको बताया था Equilibrium में जो नेट force होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। तो इसके लिए तो आपको फिर आगे दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। अगर बात करी जा रही है किसके बारे में, Equilibrium के बारे में बात करी जा रही है, तो force की वैल्यू को आप क्या रख सकते हो, जीरो रख सकते हो। और जैसे force की जगह जीरो रखोगे यानी कि टू एक्स माइनस फाइव जो है वो जीरो हो जाएगा, और टू एक्स माइनस फाइव जो है अगर वो जीरो हो गया तो फिर आप देखोगे यहां से आपको जो force x की वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिल जाएगी, x की वैल्यू मिल जाएगी फाइव डिवाइडेड बाय टू, ये कट जाएगा आपका टू पॉइंट फाइव मीटर, ये हो जाएगा आपका आंसर। तो x is equal to two point five metre, इस पोजीशन पर आपको Equilibrium मिलने वाला है इन दिस पोटेंशियल फील्ड। ऐसे यूनिक क्वेश्चंस बनते हैं, ये क्वेश्चन समझ में नहीं आते बच्चों को, इनकी लैंग्वेज ही नहीं समझ में आती। आप मेरे साथ सीक्वेंस से पढ़ते जा रहे हो, आपको बहुत आसान लग रहे हैं। भाई आपने क्या पढ़ा सीक्वेंस में, आपने पढ़ा यार u जो है वो हमें दे रखा है तो, और Equilibrium के बारे में पूछा हुआ है, तो now you can connect the sequence कि Equilibrium का मतलब क्या हो गया, force का जीरो होना। अच्छा force, तो हमें u से क्या निकालना है, force निकालना है। तुम कनेक्ट कर सकते हो। नॉर्मली बच्चों को ये सवाल समझ में आते नहीं है और वो ऐसे सवालों को छोड़ के आ जाते हैं इतने आसान क्वेश्चंस को। और देखो एक और क्वेश्चन देखो, the work done in moving a particle from a point one comma one to point two comma three in a plane in force field with potential this. तो देखो हमें वर्क निकालना है, वर्क निकालने के लिए किसकी आवश्यकता होती है, एक तो force की आवश्यकता होती है और एक डिस्प्लेसमेंट की आवश्यकता होती है। तो डिस्प्लेसमेंट हमारे पास में ऑलरेडी है, ठीक है। हमें कहां से कहां जाना है, वन कॉमा वन से टू कॉमा थ्री तक जाना है। तो फाइनल में से इनिशियल को माइनस कर देते हैं, तो टू में से वन गया तो कितना बच जाएगा, वन आई कैप बच जाएगा, और थ्री में से वन गया तो कितना बच जाएगा, टू जे कैप बच जाएगा। तो डिस्प्लेसमेंट तो हमारे पास में है। अगर हमारे पास में force आ जाए तो फिर हम बड़ी आसानी से क्या कर सकते हैं, वर्क फाइंड आउट कर सकते हैं। अब भाई साहब force कहाँ से लाएं, फिर तुम कनेक्ट करोगे कि यार हमें यू दे रखा है और यू से force निकालना तो सर ने बताया था, ठीक है। तो अब हम force निकालना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पार्शियल डिफरेंशिएशन, क्योंकि एक्स वाई जेड की फॉर्मेट में दे रखा है, तो हम लिखेंगे minus del U divided by del x times I cap और minus del U divided by del y times J cap, है ना। मैंने माइनस को ऑलरेडी ओपन कर दिया ब्रैकेट को। जेड की फॉर्मेट में करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि जेड की फॉर्मेट में हमें पोटेंशियल एनर्जी दे नहीं रखी। तो अब देखो कितना आसान हो गया हमारे लिए कि हमारा जो force है वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा, पहले u का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं, तो k तो कांस्टेंट है, X का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा वन, और y का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा जीरो, क्योंकि y को कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। तो सिर्फ क्या आएगा, k आएगा। तो ये आ जाएगा minus k times I cap. और सिमिलरली जब y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो k तो कांस्टेंट है, x का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा जीरो हो जाएगा, और y का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा वन। तो अगेन क्या बचेगा, k बचेगा, तो minus k times J cap. ये हमारा force आ गया, force आ गया, डिस्प्लेसमेंट आ गया। अब बड़ी आसानी से आप क्या निकाल सकते हो, वर्क निकाल सकते हो। तो वर्क होता है आपका force और डिस्प्लेसमेंट का डॉट प्रोडक्ट, और क्योंकि आपके पास में दोनों कार्टेशियन फॉर्मेट में है तो ये क्वेश्चन तो बहुत आसान हो गया। हमने इसको इससे मल्टीप्लाई किया, कितना आया, माइनस का के आया। हमने इसको इससे मल्टीप्लाई किया, कितना आया, माइनस का टू के आया। तो अल्टीमेटली आपका वर्क कितना हो जाएगा, माइनस थ्री के हो जाएगा। This will be your answer, minus three K. Option number, option number, option number two will be correct. इतना हमारा आंसर हो गया। तो ये सारी की सारी चीजें जो है ये आपको अब बहुत आसान लगेंगी, क्योंकि अब आपने एक सीक्वेंस, एक फ्लो के अंदर मेरे साथ में इन चीजों को कनेक्ट करना सीख लिया है। आगे चलते हैं यहाँ से, ये देखो, इसको पढ़ो, क्या कह रहे हैं, the potential energy of a particle of mass one kilogram which is free to move along x axis, और एक्स की फॉर्मेट में दे रखी है, तो वो हमें पोटेंशियल एनर्जी दे दी। If total mechanical energy of the particle is two joule, तो देखो अगर पोटेंशियल एनर्जी दे रखी है, इसका मतलब force कैसा है, कंजर्वेटिव force है, क्योंकि कंजर्वेटिव force के लिए ही पोटेंशियल एनर्जी डिफाइन करी जाती है। और कंजर्वेटिव फोर्सेस की कंडीशन में टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्ड रहती है, टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्ड रहती है, ठीक है ना। और वो जो टोटल मैकेनिकल एनर्जी है वो हमें दे रखी है टू जूल है। अब देखो कितना प्यारा क्वेश्चन बनाया गया, आपसे पूछा गया फाइंड इट्स मैक्सिमम स्पीड। बच्चे कनेक्ट ही नहीं कर पाएंगे, यार ये क्या पूछ लिया। अब तुम वन बाय वन चीजों को कनेक्ट करना सीखो। हम स्पीड निकालना चाहते हैं, स्पीड कहां से आएगी सर, काइनेटिक एनर्जी से आ सकती है। तो अब प्रॉब्लम बन गई कि चलो सर हम मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकाल लेते हैं, उससे हमारी मैक्सिमम स्पीड मिल जाएगी। अच्छा, मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी कहां से आएगी, तो आप बोलोगे sir total mechanical energy conserved है, ठीक है, यानी कि जो काइनेटिक एनर्जी का और पोटेंशियल एनर्जी का सम है वो कंजर्व्ड है। ध्यान से सुनना, तो जहां पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी वहां पर काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम। क्यों? क्योंकि दोनों का सम आपको हमेशा क्या बनाए रखना है, कांस्टेंट बनाए रखना है। इसको ऐसे समझो कि दो दोस्त है राम और श्याम, दोनों की जो टोटल मनी है वो हमेशा हजार होनी चाहिए।
ठीक है, वो हमेशा हजार होनी चाहिए। तो जब राम के पास में एक रुपया होगा, मिनिमम होगा, तब जाके शाम के पास में कितना हो जाएगा, नाइन नाइनटी नाइन रुपीज होंगे, मैक्सिमम हो जाएंगे। राम के पास में जीरो हुआ तो शाम के पास में हजार हो जाएंगे। मतलब देख लो आप कि जब एक के पास में मिनिमम होगा तो दूसरे के पास में अपने आप ही क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि दोनों का सम जो है वो हमेशा कांस्टेंट बना रहता है। तो एक तो हमने यहां से फंडा पकड़ा कि हमारी नेट मैकेनिकल एनर्जी जो है वो क्या रहनी चाहिए, नेट मैकेनिकल एनर्जी हमारी रहनी चाहिए कांस्टेंट, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ, इस बादल से हमें क्या सीखने को मिला, इससे हमें ये सीखने को मिला कि जहां पर, जहां पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होगी, ठीक है, वहां पर, वहां पर काइनेटिक एनर्जी अपने आप ही क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। वहां पर काइनेटिक एनर्जी अपने आप ही मैक्सिमम हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज हमने यहां पर अच्छे से कनेक्ट कर ली। तो अब थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन आया, रास्ता मिला कि अब हमें क्या करना है। हमें सबसे पहले तो मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है। एक बार अगर हमारे पास में मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी आ गई तो उसको टोटल मैकेनिकल एनर्जी में से माइनस कर लेंगे तो अपने आप मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। और एक बार मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आ गई तो फिर हमारे पास में मैक्सिमम स्पीड भी आ जाएगी। अब हमें रास्ता मिल चुका है, अब चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, तो आसान हो गया, ठीक है। तो हमें u को क्या बनाना है, मिनिमम बनाना है। तो ये हो गया x square divided by two minus x. तो मिनिमम बनाने के लिए आप सबसे पहले इसका डिफरेंशिएशन करोगे x के रिस्पेक्ट में। तो आपने किया du divided by dx, तो ये कितना आ जाएगा, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो सिर्फ बचेगा x, और x का डिफरेंशिएशन हो गया वन। कहने का मतलब आप force निकालोगे। अब इससे एक और चीज सीखना कि जहां पर force जीरो होता है वहां पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है। <clears throat> ये force ही तो है एक तरीके से, force का मैग्नीट्यूड ही तो है। तो जहां पर कंजर्वेटिव force जीरो होता है, हम तो मैक्सिमम मिनिमा का कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं कि हमको u दे रखा है, हमने इसका डिफरेंशिएशन करा, डिफरेंशिएशन को हमने किसके इक्वल रख दिया, जीरो के इक्वल रख दिया, मैक्सिमम मिनिमा का कॉन्सेप्ट। तो इससे हमें x कितना मिला, इससे हमें x मिला वन। तो x is equal to one पर पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम हो जाएगी। डबल डिफरेंशिएशन करके चेक कर लेना, वो आ जाएगा आपको, मैक्सिमा की कंडीशन बनते हुए नजर आएगी, ठीक है ना। तो यहां पर हमारी पोटेंशियल एनर्जी क्या मिलेगी, मिनिमम मिलेगी।
ठीक है, चलो ठीक है, तो चलो निकालते हैं, इसकी मिनिमम वैल्यू निकालते हैं। तो u की मिनिमम वैल्यू कितनी हो जाएगी, u की मिनिमम वैल्यू हो जाएगी, x की जगह वन रख दिया तो one divided by two minus का वन, तो ये आ जाएगा one by two minus one करेंगे तो माइनस का one divided by two joule. ये हमारी u की मिनिमम वैल्यू आ गई। और अगर हमारा u मिनिमम होगा तो यहां से हमें पता पड़ गया कि हमारी काइनेटिक एनर्जी जो होगी वो अपने आप ही क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। <clears throat> कैसे निकालेंगे, टोटल मैकेनिकल एनर्जी लेंगे तो टोटल मैकेनिकल एनर्जी कितनी है आपकी, दो जूल है, और इसमें से माइनस कर देंगे किसको, पोटेंशियल एनर्जी को, तो minus one by two joule को हम लोग क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे। माइनस माइनस प्लस हो गया तो two plus one by two करोगे तो कितना आ जाएगा, फाइव डिवाइडेड बाय टू जूल आ जाएगा। ये हमारी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आ गई। और जैसे ही मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आई, अब हमें पता है कि ये होता है, ये किसके इक्वल होती है, half into M into V maximum, इसका स्क्वायर, ये आ जाएगा आपका five divided by two, two से टू चला गया, एम हमें कितना दे रखा है, वन किलोग्राम दे रखा है, उसको उधर भेज देते हैं, तो वी मैक्सिमम आ जाएगा आपका root five divided by one, या फिर इसको आप root five metre per second भी लिख सकते हो, that will be your answer. इस तरीके से हम लोग मैक्सिमम स्पीड निकाल सकते हैं। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन। तो ये जो कनेक्शन है ये बेटा तभी पॉसिबल हो पाएगा जब आप चीज़ों को बहुत कंसेप्चुअली समझोगे। अगर नहीं समझाना तो फिर ये सब चीज़ें ऊपर से चली जाएगी, फिर नहीं समझ में आने वाली आपको ये चीज़ें, ठीक है ना। तो इनको अच्छे से, भले इस क्वेश्चन को आपको दो बार देखना पड़े, तीन बार देखना पड़े, इस क्वेश्चन को अच्छे से समझना ये मेरी रिक्वेस्ट है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। यहाँ पर द पोटेंशियल एनर्जी <clears throat> अगेन हमें x के फॉर्मेट में दे रखी है। A and B are positive constant, x is the distance between the atoms, the atom is in stable equilibrium. वही Equilibrium का मतलब क्या होता है, force का जीरो होना, ठीक है। तो दो तरीके के Equilibrium हो सकते हैं, एक होता है आपका स्टेबल Equilibrium, ठीक है, और एक होता है आपका अनस्टेबल Equilibrium. है तो दोनों ही Equilibrium. सर क्या डिफरेंस होता है दोनों में? भाई एक कंडीशन तो दोनों की सेम है कि इसमें भी आपका force जीरो होना चाहिए और इसमें भी आपका force क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। force का मतलब होता है du divided by dx, यहां पर भी जीरो होना चाहिए और यहां पर भी du divided by dx क्या होना चाहिए, यहां पर भी जीरो होना चाहिए।
force तो जीरो होना चाहिए तभी तो Equilibrium बनेगा। अब सर डिफरेंस क्या है फिर दोनों में? डिफरेंस है पोटेंशियल एनर्जी का। स्टेबल Equilibrium में आपकी पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है, तो आपका U जो है वो क्या होता है, वो मिनिमम होता है। और इस केस में पोटेंशियल एनर्जी जो है वो क्या हो जाती है, वो हो जाती है मैक्सिमम। तो मिनिमा की कंडीशन क्या हुआ करती थी? मिनिमा की कंडीशन हुआ करती थी कि इसका जो डबल डिफरेंशिएशन होगा d square u divided by d x square, ये क्या आना चाहिए, ये पॉजिटिव आना चाहिए। ये तो मिनिमा की कंडीशन बनती है, है ना। और मैक्सिमा की कंडीशन क्या बनती है, d square u divided by d x square, जो डबल डिफरेंशिएशन है वो आना चाहिए आपका नेगेटिव। तो ऐसे दो अलग अलग कंडीशंस बनती है, one is called stable equilibrium, other is called unstable equilibrium. ध्यान रखना, इसके ऊपर स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, तो ये दोनों स्टेटमेंट अपने आप में इंपॉर्टेंट है। चलो सर, अभी हमें क्या करना है इस क्वेश्चन में, तो हमें तो स्टेबल Equilibrium की कंडीशन ढूंढ के देनी है, यानी कि सबसे पहले तो हमें du by D x निकालना और उसको जीरो के इक्वल रखना है। तो चलो कर देते हैं अपन। तो हमने du by D x निकाला, चलो तो ये है a अपॉन एक्स की पावर बारह, ऊपर ले जाएंगे तो x की पावर माइनस बारह हो जाएगी, तो इसको अपन लिख सकते हैं माइनस बारह, पावर आ जाएगी आगे, a कांस्टेंट है और x की पावर हो जाएगी माइनस तेरह, माइनस बारह में से एक और बार माइनस वन कर देंगे, है ना। डिफरेंशिएशन तो आप कर ही लोगे। ऐसे यहां पर देखते हैं कि माइनस साइन लगा हुआ है, पावर ऊपर ले जाओगे तो माइनस का सिक्स हो जाएगा, तो माइनस सिक्स पावर आ जाएगी आगे, b कांस्टेंट है और x की पावर हो जाएगी minus six minus one that is minus का सेवन। और इसको हमें किसके इक्वल रख देना है, इसको हमें जीरो के इक्वल रख देना है। ये तो होती है स्टेबल Equilibrium की कंडीशन। चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो किसी भी एक चीज को दूसरी तरफ ले जाओ, तो इसको उठा के अपन दूसरी तरफ ले जाते हैं, ये यहीं पर रखते हैं, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो ये हो जाएगा six times b times x की power minus seven is equal to, ये इधर नेगेटिव है उधर जाके पॉजिटिव हो जाएगा, twelve times a multiplied by x की पावर माइनस थर्टीन। तो आप देखोगे यहां पर कि अगर मैं x की पावर थर्टीन को इधर ले आऊं तो बचेगा x की power minus seven divided by x की पावर माइनस थर्टीन, और सिक्स बी को उधर ले जाऊं तो इधर आएगा आपका twelve a divided by six b, six से ये तो कैंसिल आउट हो ही गया, two a divided by b बचा।
और यहाँ पर देखो जब इसको सॉल्व करोगे तो माइनस तेरह है, ऊपर जाएगा तो प्लस तेरह हो जाएगा, प्लस तेरह में से सात चलेंगे तो कितनी पावर बचेगी, सिक्स बचेगी। तो x की पावर सिक्स जो है वो किसके इक्वल होना चाहिए, two A divided by B के इक्वल होना चाहिए। इस कंडीशन में हमें क्या मिलेगा, स्टेबल Equilibrium बनेगा। या इसकी जगह हम ऐसे भी लिख सकते हैं, इसकी जगह हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि x जो है वो कितना होना चाहिए, टू ए अपॉन बी, इसकी पावर हो जानी चाहिए वन बाय सिक्स, मतलब पावर सिक्स को हटाना है तो हमें रूट सिक्स लेना है, सिक्स्थ रूट लेना है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। टू ए अपॉन बी <clears throat> की power one by six, option number one हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आप लोग बड़ी आसानी से कर सकते हो। ठीक, ठीक है बेटा, लास्ट क्वेश्चन करते हैं, फिर अपन हमारे अगले हथियार पर चलेंगे। Conservative force acts on a 4 kilogram particle in x direction. The potential energy ux is given by this, ठीक है, where x is in meters। तो सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं, इसका मतलब टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व्ड रहनी चाहिए। तो मैंने आपको हिंट नंबर वन दे दिया, हिंट नंबर वन दे दिया आपको कि आपकी टोटल मैकेनिकल एनर्जी क्या रहेगी, ये कंजर्व्ड रहेगी। ठीक है, वैसा का वैसा क्वेश्चन है जैसा अभी अपने पहले करा था, ठीक है ना। चलो ठीक है, अब यू तो इतना ही है। अब देखो काइनेटिक एनर्जी 30 जूल दे रखी है, x is equal to eight metre पर, तो तुम क्या करो, x is equal to eight metre पर पोटेंशियल एनर्जी निकाल लो, तो तुम टोटल मैकेनिकल एनर्जी निकाल सकते हो। ठीक है, तो टोटल मैकेनिकल एनर्जी निकालने के लिए आपको हिंट नंबर दो दे रहा हूं मैं कि आपको x is equal to eight पर काइनेटिक एनर्जी तो दे ही रखी है, कितनी, 30 जूल दे रखी है, तुम पोटेंशियल एनर्जी भी निकाल लो, तो इन दोनों का सम करोगे फिर तो आपको टोटल मैकेनिकल एनर्जी मिल जाएगी। फिर आपसे पूछा गया find the maximum kinetic energy, तो फिर वही वाला कॉन्सेप्ट कि काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम कहां पर होगी, जहां पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम हो जाए। तो ये हो गया आपका हिंट नंबर तीन कि आपको मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, और ये कब होगी, जब आपकी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाए, पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम हो जाए। चलो खुद से करना है इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को मैं दे रहा हूं आपको होमवर्क, मजा आएगा। ठीक है, आजकल मैं थोड़ा सा होमवर्क वगैरह ज़्यादा दे रहा हूं आपको, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आप मतलब जो डीपीपीज मैंने डाली है ना, है ना, उन डीपीपीज के क्वेश्चंस बहुत कम बच्चों ने सॉल्व किए हैं अभी तक।
बच्चे पुरानी DPP सॉल्व कर रहे हैं, मतलब बहुत पीछे चल रहे हैं बच्चे मुझसे। हाल मेरे को कमेंट्स के अंदर यहाँ पर बोलते रहते हैं कि सर आप ये करो वो करो, फास्ट डालो, सिलेबस कब होगा, लेकिन जब खुद के करने की बात आती है तो मुझे सब दिखता है, ठीक है। तो अब भाई मेरे को तो देखो, एज ए डॉक्टर आप बच्चे हो तो कभी आप देखना कि छोटे बच्चे को आपको ठीक करना है, दवाई पिलानी है। अब छोटा बच्चा थोड़ी ना है, उसको पता है कि मैं बीमार हूँ, तो वो दवाई नहीं लेता नॉर्मली। तो डॉक्टर क्या करता है, कुछ और तिकड़म लगाता है, उसको खेल खेल में लगाएगा, फिर उसको दवाई देने की कोशिश करेगा। तो मैं भी वही काम कर रहा हूँ कि अब आप नहीं कर रहे डीपीपीज वगैरह सॉल्व, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ। होमवर्क देने से ये होगा कि आपको हिंट वगैरह मिलेंगे तो आपका मन करेगा एक बार क्वेश्चन को सॉल्व करने का। ऑब्वियसली डीपीपीज भी दे रहा हूँ, बट होमवर्क क्वेश्चंस में कोशिश कर रहा हूँ कि आपको हर लेक्चर के अंदर मिले, हर लेक्चर के अंदर मिलने चाहिए, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन अब आप लोगों के लिए होमवर्क है, ठीक है। चलो अब चलते हैं अपन अपने अगले हथियार के ऊपर, that is concept of power. तो पावर का कॉन्सेप्ट तो बड़ा सिंपल है, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है कि सर पावर जो है ना, it is nothing but rate of doing work, ठीक है। It is rate of rate of doing work, ठीक है। एक तो सिंपल सी डेफिनेशन तो ये है। अच्छा, जैसे ही हम किसी क्वांटिटी को एज अ रेट डिफाइन करते हैं, हमने पहले भी किया है, हमने वेलोसिटी को एज अ रेट डिफाइन किया है, हमने एक्सेलरेशन को एज अ रेट डिफाइन किया है, हमने force को एज अ रेट डिफाइन किया है। तो नोटिस क्या होगा, वहां पर आपकी फर्दर दो कैटेगरीज बनती है। एक बनती है आपकी एवरेज रेट यानी कि एवरेज पावर, ठीक है, और एक बनती है आपकी इंस्टेंटेनियस रेट मतलब इंस्टेंटेनियस पावर। तो एवरेज पावर जो है वो तो हो जाती है आपकी टोटल वर्क, ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल टाइम। आपने टोटल वर्क कितना किया है और टोटल टाइम कितना लगा है, इन दोनों को डिवाइड कर दो तो रेशियो की फॉर्मेट में आप डिफाइन करते हो। और इंस्टेंटेनियस पावर जो होती है वो हो जाती है आपकी differentiation of work with respect to time. अब वर्क किसके इक्वल होता है, force मल्टीप्लाइड बाय डिस्प्लेसमेंट। तो अगर मान लो आपका कांस्टेंट force वर्क कर रहा है तो force तो आ जाएगा बाहर और सिर्फ और सिर्फ डिस्प्लेसमेंट किसका, सिर्फ और सिर्फ डिफरेंशिएशन किसका होगा, डिस्प्लेसमेंट का। तो डिस्प्लेसमेंट का टाइम के रिस्पेक्ट में जो डिफरेंशिएशन होता है वो खुद किसके इक्वल होता है, वेलोसिटी के इक्वल होता है। तो एफ डॉट वी ये भी किसको रिप्रेजेंट करता है, ये भी इंस्टेंटेनियस पावर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। सर पावर की जो एस आई यूनिट है वो क्या होती है, तो वैसे तो एस आई यूनिट होनी चाहिए थी joule divided by second, but हमने इसका नया नाम रखा है, हमने नाम रखा है इसका वॉट, ये हमने इसका नया नाम रखा है। तीसरी चीज कि सर डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा, तो इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला है वो हो जाएगा एम वन एल टू और टी माइनस थ्री, क्योंकि वर्क का या एनर्जी का जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो होता है M one L two T minus two, उसको आपने फर्दर टाइम से डिवाइड कर दिया तो ये आपका डायमेंशनल फॉर्मूला आ जाएगा। ठीक है, अगर ग्राफ के अंदर पूछा जाए, ठीक है, अगर आपको वर्क का और टाइम का ग्राफ दे दिया जाए, ग्राफ दे दिया जाए, ये अगर आपको दिया जाए तो इसके अंदर जो पावर है वो कैसे निकालोगे तुम? तो डिफरेंशिएशन का मतलब होता है स्लोप ऑफ द टेंजेंट, तो स्लोप ऑफ टेंजेंट, इसकी मदद से आप क्या निकाल सकते हो, इसकी मदद से आप पावर निकाल सकते हो। तो ये छोटे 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 कॉन्सेप्ट्स हैं जिससे आपका पावर का कॉन्सेप्ट बिल्ड होता है। आप बोलेंगे बस इतना सा, बिल्कुल इतना सही है, लेकिन सर आप तो बता रहे थे कि पावर के ऊपर बहुत वैरायटी ऑफ क्वेश्चन बनते हैं। तो बेटा आप ये सोच के देखो ना <clears throat> कि आपने पहले काइनेमेटिक्स पढ़ी, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन, फिर उसके ऊपर बिल्ड हुआ डायनेमिक्स, force और वर्क, और अब उसके ऊपर है पावर। तो पावर दिखने में छोटा लग रहा है लेकिन ये सबसे ऊपर वाली मंजिल है, और ऊपर वाली मंजिल पर आप डायरेक्ट पैराशूट से उड़ के तो पहुँच नहीं सकते। तो पूरा नीचे से जो ग्राउंड फ्लोर है वहाँ से वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस बन सकते हैं पावर तक आपको पहुँचाने के। तो ऑल्दो पावर का खुद का कॉन्सेप्ट बहुत छोटा है, इतना सही तो है, लेकिन जब इसके क्वेश्चंस आप करोगे तो बहुत सारे अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं। और बेटर तरीका तो यही है कि हम क्वेश्चंस के माध्यम से कॉन्सेप्ट्स को अच्छे से समझें। ठीक है, चलो तो अपन क्वेश्चंस के थ्रू समझते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं, the power required by engine of car of mass thousand kilogram to accelerate it from rest to a speed of 72 kilometre per hour in 20 second. तो हमें पावर निकालनी है। पावर का मतलब होता है total work divided by total time. तो टाइम तो हमें दे रखा है, अब हमें निकालना है वर्क। तो अब वर्क हम कैसे निकालेंगे? force और डिस्प्लेसमेंट तो दे नहीं रखा। एक और तरीका है सर, हम काइनेटिक एनर्जी का चेंज करके भी वर्क निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोगों ने वर्क एनर्जी थ्योरम का यूज किया। वर्क हो जाएगा आपका final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी तो जीरो है क्योंकि हम रेस्ट से स्टार्ट हुए हैं ना, रेस्ट टू। और फाइनल स्पीड कितनी है? 72 किलोमीटर पर आवर। तो काइनेटिक एनर्जी कितनी हो जाएगी फाइनल? हाफ, मास हो जाएगा आपका 1000 किलोग्राम, ठीक है। और 72 किलोमीटर पर आवर जो है ठीक है, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करें अपन तो ये हो जाएगा 72 मल्टीप्लाइड बाय 5 डिवाइडेड बाय 18, 18 से 4 बार गया तो ये हो जाएगा 20 मीटर पर सेकंड। आई होप सबको आता होगा ये कन्वर्जन। तो हाफ मास हो गया 1000 और 72 का मतलब होता है 20 मीटर पर सेकंड, तो उसका हम स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, 400 आ जाएगा। ये तो हो गई आपकी final kinetic energy minus initial kinetic energy कितनी है, 0। 2 से 400 गया कितनी बार, 200 बार, तो ये आ जाएगा आपका 200, 1000 की जगह अपन लिख देते हैं किलो जूल, क्योंकि 1000 का मतलब किलो होता है, ठीक है ना। तो इतना हमें वर्क करना पड़ेगा। और एक बार अगर हमारे पास में वर्क आ गया तो पावर कितनी आ जाएगी हमारे पास में, तो पावर आ जाएगी हमारे पास में वर्क डिवाइडेड बाय टाइम। तो वर्क तो है हमारा 200 किलो जूल और टाइम है हमारा 20 सेकंड। 20 से चला गया 100 बार, तो आंसर आ जाएगा हमारा 100 किलो वाट। जूल पर सेकंड का मतलब होता है वाट। इतना हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो सिर्फ पावर को लेके बैठे रहते ना, ये क्वेश्चन नहीं हो पाता भाई। आपको पावर निकालने के लिए वर्क निकालना आना चाहिए ना, तो आ गए ना वो वर्क निकालने का सारा कॉन्सेप्ट आ गया ना, शामिल हो गया पावर के अंदर। इसलिए पावर इतना इंपॉर्टेंट है आजकल टॉपिक, क्योंकि तुम सोच के देखो कि अगर कोई क्वेश्चन बनाने वाला पावर का क्वेश्चन पूछेगा तो वो उसी क्वेश्चन में तुमसे वर्क की कैलकुलेशन भी करवा सकता है, वो उसी क्वेश्चन में तुमसे वर्क एनर्जी थ्योरम भी लगवा सकता है, वो उसी क्वेश्चन में तुमसे पोटेंशियल एनर्जी वाली डेफिनेशन भी लगवा सकता है। तो अगर कोई दिमागदार एग्जामिनर होगा, जैसे अगर मैं अगर क्वेश्चन पेपर बनाऊं तो मैं एक क्वेश्चन में मल्टीपल चीजें चेक करना चाहता हूं। मैं चाहता हूं कि बच्चे ने पूरा चैप्टर पढ़ा है या सिर्फ पावर पढ़ी है, <laughs> तो मैं पावर के क्वेश्चन पूछूँगा आपसे, ठीक है। इसलिए आजकल इंपॉर्टेंट हो गए हैं ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अपन। force दे रखा है, वेलोसिटी दे रखी है, पावर पूछी गई है। तो हिंट दे देता हूं मैं आपको, क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व करोगे। दोनों वेक्टर फॉर्म में दे रखे हैं, तो पावर जो होती है वो हो जाती है एफ डॉट वी। force और वेलोसिटी का हमें क्या करना है, डॉट प्रोडक्ट करना है। दोनों वेक्टर फॉर्म में दे रखे हैं, आसानी से आप इस क्वेश्चन को खुद से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अपन। Body is being moved from rest along a straight line by a machine delivering constant power. तो हमारी जो पावर है ना, पावर जो है वो कांस्टेंट है, पावर जो है वो कांस्टेंट है। The distance covered by the body in time t is proportional. तो अब ये कैसे करेंगे, तो थोड़ा दिमाग लगाओ कि पावर कांस्टेंट है और पावर अगर पार्टिकल एक ही स्ट्रेट लाइन के अंदर मूव करे तो पावर किसके इक्वल होती है? पावर होती है force मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी के ऊपर। डॉट प्रोडक्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जिस डायरेक्शन में force लगा रहे हो उसी डायरेक्शन में पार्टिकल मूव कर रहा है, स्ट्रेट लाइन के ऊपर मूव कर रहा है, ठीक है। अच्छा सर, force को हम क्या लिख सकते हैं? force को हम लिख सकते हैं मास इनटू एक्सेलरेशन, और वेलोसिटी पहले से रखा हुआ है। अच्छा, एक्सेलरेशन को हम क्या लिख सकते हैं? अब देखो धीरे धीरे काइनेमेटिक्स की प्रॉब्लम बन जाएगी। तो ये हो जाएगा मास इनटू वेलोसिटी का टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन मल्टीप्लाइड बाय एक वेलोसिटी पहले से है। तो मैंने बताया था कि जब भी कोई ऐसी इक्वेशन बन जाती है तो आप वेरिएबल्स को सेपरेट कर लिया करो। तो आप क्या कर सकते हो, अब इसको ऐसे लिख सकते हो कि P divided by m multiplied by dt, ये किसके इक्वल हो जाएगा, v multiplied by dv divided by dt, dv v dv के इक्वल हो जाएगा, v into dv के इक्वल हो जाएगा। आपने वेरिएबल्स को क्या कर लिया, सेपरेट कर लिया। सर वेरिएबल्स को सेपरेट क्यों करते हैं? ताकि हम इंटीग्रेट कर सके। हम इधर इंटीग्रेट कर सकते हैं टाइम के रिस्पेक्ट में और इधर इंटीग्रेट कर सकते हैं वेलोसिटी के रिस्पेक्ट में, क्योंकि हमें कोई लिमिट्स वगैरह नहीं दे रखी तो अभी अपन इनडेफिनेट इंटीग्रल करेंगे। तो यहां पर तो आ जाएगा आपका P upon m multiplied by t और यहां पर आ जाएगा आपका v square divided by two. तो v कितना आ गया आपका, twice of p divided by m, ठीक है, इसका हो गया root and multiplied by time की पावर भी हो गई यहां पर हाफ, ठीक है, इतना हमारा वेलोसिटी यहां पर हमें मिलेगा। तो हमने देखा कि खुद वेलोसिटी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो अब वेलोसिटी की जगह अपन लिख सकते हैं dx divided by dt, ठीक है, और ये किसके इक्वल हो जाएगा, root twice of p divided by m multiplied by t की पावर हाफ। अगेन वेरिएबल्स को सेपरेट करो तो यहां पर आ गया आपका dx और यहां पर ये सब तो कांस्टेंट है ही, twice of p upon m, इनकी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, t की पावर हो जाएगा half multiplied by d t। इधर आप डिफरेंट, इधर आप इंटीग्रेशन कर सकते हो x के रेस्पेक्ट में और इधर आप कर सकते हो टाइम के रेस्पेक्ट में। तो यहाँ तो सीधा सीधा कितना आ जाएगा, x आ जाएगा। ये जो root two P upon M है ये तो कांस्टेंट है, और टाइम की पावर हाफ का इंटीग्रेशन करोगे तो पावर बढ़ जाएगी, तो हाफ प्लस वन करोगे तो पावर कितनी हो जाएगी, टाइम की पावर थ्री बाय टू हो जाएगी, और बढ़ी हुई पावर से हम डिवाइड कर देंगे, थ्री बाय टू से हम डिवाइड कर देंगे, तो अल्टीमेटली आ जाएगा ये आपका टू डिवाइडेड बाय थ्री, रूट के अंदर आ जाएगा टू पी अपॉन एम, और टाइम की पावर कितनी आ जाएगी यहाँ पर थ्री बाय टू आ जाएगी। तो हमसे तो यही पूछा गया था कि डिस्प्लेसमेंट किस तरीके से टाइम के ऊपर डिपेंड करेगा, तो अब हमें इसका आंसर मिल चुका है कि हमारा जो डिस्प्लेसमेंट है वो टाइम की पावर थ्री बाय टू के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा हमारा करेक्ट। तो ये बहुत पॉपुलर प्रॉब्लम है बेटा। अभी तो आपको डिस्प्लेसमेंट की डिपेंडेंस पूछी है, हो सकता है आपको वेलोसिटी की टाइम के ऊपर डिपेंडेंस पूछ ले, ठीक है। तो आप इसको याद ही रख लेना, आप इसको याद ही रख लेना, ठीक है, ताकि इस क्वेश्चन में बार बार आपको ये काम ना करना पड़े कि जब पावर कांस्टेंट होती है, जब पावर कांस्टेंट होती है तो पहली चीज, पहली चीज डिस्प्लेसमेंट किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाता है, टाइम की पावर थ्री बाय टू। अब तो धड़ाधड़ धड़ाधड़ निकाले जाओगे। वेलोसिटी किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगी, इसका डिफरेंशिएशन कर दो, तो इसका डिफरेंशिएशन करोगे थ्री बाय टू आ जाएगा आगे, थ्री बाय टू माइनस वन करोगे तो सिर्फ हाफ रह जाएगी, तो टाइम की पावर हाफ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। अगर इन दोनों को देखोगे तो इसका क्यूब कर रहे हो आप, यानी कि आप ऐसे भी लिख सकते हो कि जो x है ना वो वेलोसिटी के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। भाई t की पावर हाफ का क्यूब करोगे तो t की पावर थ्री बाई टू आ जाएगी ना, मतलब वेलोसिटी के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। फिर वेलोसिटी का दोबारा से डिफरेंशिएशन करो तो एक्सेलरेशन आ जाएगा, तो एक्सेलरेशन किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, पावर हाफ तो आ जाएगी आगे, अब हाफ माइनस वन करोगे तो माइनस हाफ आ जाएगा, तो यहां पर आ जाएगा t की पावर माइनस हाफ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। और अगर एक्सेलरेशन ये है तो फिर पांचवी चीज आपसे force के बारे में भी पूछी जा सकती है। force तो वही मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, तो force भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा t की पावर माइनस हाफ के। ये आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, डायरेक्ट पूछे जा सकते हैं आपसे ये क्वेश्चन, ठीक है। A body of mass m starts from rest with a constant power. आई गया ना question. Velocity of the body at displacement s is v। तो s और v में हमें रिलेशन पूछा, अभी अभी देखा था हमने, जो डिस्प्लेसमेंट होता है वो वेलोसिटी के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अब हमें सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, देखो ये टिपिकल प्रॉब्लम है, एस ये चीजें आपको करनी चाहिए स्पीड बढ़ाने के लिए, ठीक है, बार बार थोड़ी ना करोगे आप वो सारे के सारे स्टेप्स।
Particle of mass m is driven by the machine that delivers a constant power. Again constant power को यहाँ पे k लिख दिया हमने, p लिखा था। If the particle start from rest, the force on the particle at time t is. तो अभी अभी हमने देखा था force जो होता है वो टाइम की पावर माइनस हाफ के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर सारे के सारे टाइम की पावर माइनस हाफ के हैं, तो अब हमें निकालना पड़ेगा, <laughs> अब हमें निकालना पड़ेगा, निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमने वही देखा कि हमारी जो पावर है वो है कांस्टेंट, कितनी, के। पावर को हम लिख सकते हैं एफ मल्टीप्लाइड बाय वी, ये हो जाएगा के एफ, ठीक है। तो एफ की जगह हम लिख सकते हैं एम इंटू ए, या इसको अपन ऐसे लिख देंगे m into A multiplied by V is equal to K, या m into V times d V divided by d T is equal to K. तो वी डी वी आ जाएगा आपका K upon M into D T. तो V square divided by two, दोनों तरफ इंटीग्रेशन करोगे तो ये आ जाएगा आपका K divided by M multiplied by T. तो वी आ जाएगा आपका root two K divided by M multiplied by T की पावर हाफ। ये आ गई आपकी वेलोसिटी, ठीक है। अब वेलोसिटी आपके पास में आ गई तो यहाँ पर वेलोसिटी रख दो, तो ये उठा के आप वापस से यहाँ पर रख दो, तो यहाँ से आपके पास में force आ जाएगा। force किसके इक्वल हो जाएगा, के डिवाइडेड बाय वेलोसिटी, ठीक है। तो ये हो जाएगा K divided by root two K तो रह गया नीचे, रूट एम चला गया ऊपर, और टाइम की पावर रिवर्स होके हो गई माइनस का हाफ। तो ये के कैंसिल आउट हो जाएगा, तो अल्टीमेटली ऐसा कुछ बचेगा, रूट के अंदर बचेगा ऊपर भी m ऊपर भी k divided by two times t की पावर माइनस हाफ। तो root M K divided by two times T की power minus half, option number two हो जाएगा करेक्ट। मुझे ये क्वेश्चन आपको देना चाहिए था होमवर्क के लिए, ठीक है। तो एक बार आपको खुद को कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ यार ये स्टेप्स जरूरत पड़े तो हम भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये भी क्यों करना पड़ा, क्योंकि चारों ऑप्शन में टी की पावर माइनस हाफ दे रखा है, तो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन बनाया है ये, है ना, आया हुआ है 2015 के अंदर। हम्म, particle is moving along x axis under the action of force F which varies with its position, जो भी दे रखा है आपको। तो ये इसका मतलब होता है पावर वन फोर्थ, मतलब आपका जो force एफ है, है ना, आपका जो force एफ है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वन अपॉन एक्स की पावर वन बाय फोर के, है ना, ये होता है रूट फोर होता है ये, ठीक है ना। Find the variation of power due to this force with x.
तो अगर हमारा force इतना है तो force का मतलब क्या होता है? force का मतलब होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन का मतलब होता है dv, v dv divided by v dv divided by dx। Force का मतलब हो गया मास इनटू एक्सेलरेशन, और एक्सेलरेशन x की फॉर्म में लिखना है तो कौन सा वाला फॉर्मूला यूज करेंगे? काइनेमेटिक्स में करते थे v dv by dx, तो m times v dv by dx, ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा? ये वन अपॉन एक्स की पावर वन बाय फोर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। ठीक है, अब प्रोपोर्शनैलिटी की टर्म्स में बात कर रहे हैं तो कांस्टेंट तो हटा दो, जैसे मास वास हटा सकते हो आप, ठीक है ना। तो एक तरफ बच गया आपका v टाइम्स dv, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा वन अपॉन एक्स की power one by four times d x के। मास हटा दो क्योंकि अपन अभी इक्वालिटी की बात नहीं कर रहे, प्रोपोर्शनैलिटी की बात कर रहे हैं, तो कांस्टेंट से हमें कोई लेना देना नहीं है। इधर भी इंटीग्रेशन कर देंगे, इधर भी इंटीग्रेशन कर देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा वी स्क्वायर अपॉन टू, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, x की पावर वन बाय फोर, ऊपर ले जाओगे minus one by four, minus one by four plus one करोगे तो कितना बच जाएगा, x की पावर थ्री बाय फोर बच जाएगा। Minus one by four plus one करोगे तो कितना बचेगा, <clears throat> थ्री बाय, और बढ़ी हुई पावर से हम लोग डिवाइड कर देंगे, थ्री बाय फोर से हम डिवाइड कर देंगे। अगेन जो कांस्टेंट है उनको हटा सकते हो आप, क्योंकि आप प्रोपोर्शनैलिटी की टर्म्स में बात कर रहे हो, तो वेलोसिटी का जो स्क्वायर है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा x की पावर थ्री बाय फोर के। वेलोसिटी का जो स्क्वायर है वो x की पावर थ्री बाय फोर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। तो यहां से ये चीज आ गई आपके पास में, ठीक है। और हम्म, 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 ठीक है, चलो निकाल लो। तो v किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, स्क्वायर को हटाना है तो पावर हाफ ले लेंगे दोनों तरफ, तो इधर भी हाफ लेंगे तो स्क्वायर हट गया, इधर भी हाफ लेंगे तो x की पावर कितना रह जाएगा, थ्री डिवाइडेड बाय एट रह जाएगा। इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा v। अगर v इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो जो एक्सेलरेशन होगा जो कि किसके इक्वल होता है, v dv by dx, ठीक है, वो किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाए, तो v तो है ही है, ठीक है, तो v तो है ही है, तो x की पावर थ्री बाई एट तो आना ही आना है, और v का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करो तो थ्री बाई एट पावर आगे चली जाएगी, थ्री बाई एट माइनस वन करेंगे तो x की पावर कितनी रह जाएगी, थ्री बाई एट माइनस वन करेंगे तो माइनस का फाइव बाई एट रह जाएगा। मैं नंबर्स नहीं लिख रहा, क्यों? क्योंकि अब अभी अपने को नंबर से कोई लेना देना नहीं है, अभी सिर्फ हमें पावर से लेना देना है, हम प्रोपोर्शनैलिटी टर्म्स में बात कर रहे हैं। तो हमने देखा हमारा एक्सेलरेशन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। अपन इसको देखेंगे तो थ्री माइनस फाइव करेंगे तो कितना बचेगा, माइनस का टू, तो x की पावर, अच्छा ये तो वैसे भी था अपने पास में, शिट, करने की जरूरत ही नहीं है, अरे force तो डायरेक्ट दे रखा है ना अपनों को। तो अब हम यहाँ तक पहुँच गए, यहाँ तक पहुँच गए ना, मुझे लगा force नहीं दे रखा, ठीक है। अब हमें फाइनली क्या करनी है, पावर की डिपेंडेंस निकालनी है। तो पावर किसकी इक्वल होता है, पावर होता है आपका force multiplied by velocity. Dot product मत करो क्योंकि पार्टिकल स्ट्रेट लाइन के अंदर चल रहा है, तो डायरेक्ट force और वेलोसिटी को मल्टीप्लाई करना है। force किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, वन बाय एक्स की पावर वन बाय फोर, और वेलोसिटी एक्स की पावर थ्री बाई एट। तो पावर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, एक्स की पावर थ्री बाई एट, ये तो आया वेलोसिटी से, और एक्स की पावर वन बाय फोर ये आया force से। इसको ऊपर ले जाएँगे तो ये हो जाएगा आपका एक्स की पावर थ्री बाई एट माइनस का वन बाय फोर, और जब इसको सॉल्व करोगे तो एलसीएम आ जाएगा आपका एट, ठीक है, इधर तो बचेगा थ्री और इधर बचेगा माइनस का टू, तो ये हो जाएगा आपका x की पावर वन बाय एट, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो। तो क्वेश्चन थोड़ा ऐसा कैलकुलेशन वाइज हो सकता है आपको डिफिकल्ट लगे, बट ऐसा क्वेश्चन हम कर चुके हैं, ये वही कैटेगरी का क्वेश्चन है जो अभी मैं आपको बता रहा था, घबराने की आवश्यकता नहीं है बेसिकली ये है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Body of mass one kilogram begins to move under the action of time dependent force, ये हो गया। तो हमें force दे रखा है, मास दे रखा है, तो सबसे पहले तो हम एक्सेलरेशन निकाल लेते हैं। एक्सेलरेशन हो जाएगा आपका force डिवाइडेड बाय मास, क्योंकि मास वन है तो एज इट इज आ जाएगा twice of t i cap and plus thrice of t square times j cap, ये आपका एक्सेलरेशन आ गया। अगर एक्सेलरेशन टाइम की फॉर्मेट में दिया जाता है, ठीक है, तो हम वेलोसिटी निकाल सकते हैं। कैसे, यूजिंग इंटीग्रेशन। तो वेलोसिटी हो जाएगा आपका integration of acceleration two t i cap plus three t square j cap with respect to time. तो वेलोसिटी आ जाएगी आपकी twice of t square divided by two times i cap and thrice of t cube divided by three times j cap. Two से टू गया, थ्री से थ्री गया, तो ये आ जाएगा t square times i cap and plus t cube times j cap. ये आ गई हमारी वेलोसिटी। तो अब तो पावर निकालना बेहद आसान है। पावर किसके इक्वल होता है? पावर होता है dot product of force vector and velocity vector.
और दोनों वेक्टर्स हमारे पास में हैं, दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर दो। तो यहाँ पर टू टी है और यहाँ पर टी स्क्वायर है, तो डॉट प्रोडक्ट करोगे तो कितना हो जाएगा, टू टी क्यूब हो जाएगा, प्लस यहाँ पर थ्री टी स्क्वायर है और यहाँ पर टी क्यूब है, तो करोगे तो ये आ जाएगा थ्री टी की पावर फाइव। इतना आपका आंसर आ जाना चाहिए, two t cube and three t to the power five, option number one हो जाएगा करेक्ट। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, थोड़ा बस आपको डराने की कोशिश करी गई है और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है ना। आगे बढ़ो, ये देखो, engine pumps water through a hose pipe, water passes through the pipe and leaves it with a velocity of 2 metre per second. The mass per unit length of water in the pipe is 100 kilogram per metre, है ना, मास की रेट दे रखी है। What is the power of the engine, आपको इंजन की पावर बतानी है कितनी होगी, ठीक है ना। एक बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन ये है, ये वाला क्वेश्चन, वही engine pumps water continuously through a hose, water leaves the hose with a velocity v and m is the mass per unit length of the water jet, है ना, मास की लेंथ के रिस्पेक्ट में रेट दे रखी है, जैसे यहां पर हमें दे रखा है, यहां पर भी हमें वही दे रखा है, kilogram per metre, mass per unit length, ठीक है, ठीक है, ठीक है। What is the rate at which kinetic energy is imparted to the water? तो अब बच्चे क्या होते हैं यहां पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो सबसे पहले अपन इसको करते हैं, रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी निकालते हैं अपन, ठीक है। तो रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालेंगे? जो हमारी काइनेटिक एनर्जी है half into mass into velocity का स्क्वायर, इसको हम किससे डिवाइड कर देंगे? इसको हम टाइम से डिवाइड कर देंगे। टाइम से हम लोगों ने क्या कर दिया, इसको डिवाइड कर दिया, kinetic energy per unit time. अब हमें क्या दे रखा है, मास पर यूनिट लेंथ दे रखा है। तो अपन क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा ढंग से लिखने की कोशिश करते हैं। तो जो रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी है, जो रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी है उसको लिखा जा सकता है, मैं रीअरेंज कर रहा हूं, हाफ मास पहले से है, मैं इसको लेंथ से डिवाइड कर देता हूं अपनी तरफ से, ताकि मास पर यूनिट लेंथ बन जाए। अच्छा, लेंथ से डिवाइड किया है तो लेंथ से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, तो लेंथ से मैंने मल्टीप्लाई भी कर दिया। नीचे टाइम आपका था ही पहले से और वेलोसिटी का स्क्वायर भी पहले से था। तो अब देखो, ये जो मास पर यूनिट लेंथ है ये तो हो जाएगा half multiplied by mass per unit लेंथ, है ना। तो जो भी आपको क्वेश्चन में दे रखा होगा मास पर यूनिट लेंथ, वो हम यहाँ पर ले लेंगे। और लेंथ डिवाइडेड बाय टाइम ये खुद वेलोसिटी के इक्वल होता है, distance divided by time velocity. तो ये एक वेलोसिटी है और ये स्क्वायर है, तो अल्टीमेटली यहाँ पर क्या आ जाएगा, वेलोसिटी का क्यूब आ जाएगा। अब से आप ये डायरेक्ट एक फॉर्मूले के तौर पर ध्यान रख सकते हो, this is rate of kinetic energy, direct ये बन गया आपका फॉर्मूला। तो जैसे इस क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, हाफ तो पहले से ही था, मास पर यूनिट लेंथ क्या दे रखा है, स्मॉल एम दे रखा है, कंफ्यूज मत हो जाना, ये एम मास नहीं है, ये क्या है, मास पर यूनिट लेंथ। और वेलोसिटी v दे रखी है, तो v का हमने कर दिया क्यूब, तो आंसर आ गया half into m multiplied by v cube. ये हो गया हमारा answer, half into m multiplied by v cube, option four हो गया हमारा करेक्ट। अब आप बोलोगे सर यहां तो हमसे रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी पूछी गई है, ठीक है। अब ये जो रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी है ना, देखो सोचो काइनेटिक एनर्जी किसके इक्वल होता है, नेट वर्क के इक्वल होता है, टोटल जो वर्क किया है। तो कल को अगर आपसे नेट पावर पूछी जाए ना, नेट पावर का मतलब है जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं सबके द्वारा डिलीवर्ड पावर, तुम धक्का लगा रहे हो उसकी भी पावर और जो friction अपोज कर रहा है उसकी भी पावर, उनका कॉम्बिनेशन अगर तुम निकालो, तो जब आपको टोटल पावर निकालनी हो, total power of all the forces, तब तो आप डायरेक्ट यही वाली चीज कर सकते हो, तब तो आप डायरेक्ट यही वाली चीज कर सकते हो। लेकिन पिछला क्वेश्चन जो है, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसके अंदर आपसे पूछा गया what is the power of the engine, सिर्फ इंजन की पावर निकालनी है, सिर्फ इंजन की पावर निकालनी है। ये कैसे? तो आप क्या करोगे, अगर टोटल पावर निकालनी होती जिसमें इंजन की पावर भी शामिल है जो कि पानी को धकेल रहे हैं, और जिसमें friction भी शामिल है जो कि उस पानी के बहाव को रोकने की कोशिश कर रहा है, तो अगर दोनों का सम निकालने के लिए कहा जाता तब तो हम हाफ एम वी क्यूब जो रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी है वही कर देते। यहां पर हम वो नहीं कर सकते। तो कई बार बच्चे पूछते हैं कि सर क्यों नहीं कर सकते, इसका कारण आया सबको समझ में। यहां पर हमें सिर्फ इंजन की पावर निकालनी है। अच्छा, इंजन की पावर कैसे निकालेंगे? तो इंजन की पावर कैसे निकालेंगे, देखो अगेन पावर किसके इक्वल होती है, पावर किसके इक्वल होती है, पावर होती है force मल्टीप्लाइड बाय वेलोसिटी। और force को कैसे लिखा जा सकता है, मास इंटू एक्सेलरेशन लिखा जा सकता है। तो ये हो जाएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन को लिख देंगे अपन d v divided by d t multiplied by v already है आपका, ठीक है। या फिर अगर आप चाहो तो एक्सेलरेशन को डायरेक्ट ही लिख दो, क्योंकि हमें पर यूनिट लेंथ की टर्म्स में निकले ना, तो हम v times dv divided by dx, तो ये हो गया आपका मास और ये हो गया आपका एक्सेलरेशन और एक वेलोसिटी पहले से।
एक वेलोसिटी पहले से है, ठीक है। तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, मास इंटू वेलोसिटी का square multiplied by dv by dx, ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है। तो वेलोसिटी हमें दे रखी है, है ना, मास पर यूनिट लेंथ हमें दे रखा है। What is the power of engine, engine की पावर कितनी होगी ये हमें फाइंड आउट करना है। तो अब देखो यहां से हम कैसे इसको फिगर आउट करेंगे, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं अपन, क्योंकि जो क्वांटिटीज हमें दे रखी है ना उसकी टर्म्स में डिफरेंशिएशन पे जाने की जरूरत नहीं है। ऐसे लिखो इसको, force जो होता है वो होता है मास इनटू एक्सेलरेशन, ठीक है, और वेलोसिटी जो है वो आपको पहले से दे रखी है, ठीक है। अब एक्सेलरेशन खुद किसके इक्वल होता है, तो एक्सेलरेशन हो जाता है आपका, एक्सेलरेशन हो जाता है velocity, velocity divided by time, और यहां पर एक वेलोसिटी पहले से है। और देखो इसको फिर से रीअरेंज करते हैं, हमें तो मास पर यूनिट लेंथ दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, मास तो है ही, इसको हम अपनी तरफ से लेंथ से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अच्छा, अपनी तरफ से लेंथ से डिवाइड किया है तो लेंथ से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। फिर ये वाला जो टाइम है उसको मैंने लेंथ के नीचे लिख दिया, और वेलोसिटी और वेलोसिटी मल्टीप्लाई होके ऑलरेडी क्या बन रखा है आपका, वेलोसिटी का स्क्वायर बन रखा है। अब देखो तो ये तो हो गया आपका मास पर यूनिट लेंथ, तो ये तो हो गया आपका मास पर यूनिट लेंथ हो गया। अक्सर हमें ऐसे क्वेश्चन के अंदर ये दिया जाता है। और लेंथ डिवाइडेड बाय टाइम क्या होता है, वेलोसिटी, तो वेलोसिटी इंटू वेलोसिटी का स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका, वेलोसिटी का क्यूब हो जाएगा। तो आप देख रहे हो जो हमने क्वेश्चन किया था जिसमें हमने रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी निकाली थी, उसमें आया था half into mass per unit length into velocity का क्यूब। यहां पर वो हाफ हट गया। क्यों हट गया? क्योंकि हमने यहां पर टोटल इंजन की पावर निकाली है, तो इंजन पॉजिटिव पावर दे रहा है और उसमें से friction जो है वो आधी पावर निकाल ले रहा है, तब जाके आपकी जो रेट ऑफ काइनेटिक एनर्जी वो कितनी आ रही है, सिर्फ हाफ आ रही है इसका। तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। खैर अभी ये क्वेश्चन हमारे लिए सॉल्व हो गया। हमें मास पर यूनिट लेंथ कितना दे रखा है, हंड्रेड दे रखा है, ठीक है, हंड्रेड किलोग्राम। और वेलोसिटी कितनी दे रखी है, दो, तो दो का कर देंगे हम क्यूब आठ, तो ये आ जाएगा आपका एट हंड्रेड वॉट। ये हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट।
सोच के देखो, ये जो मास पर यूनिट लेंथ है इसको भी आप बहुत प्यारे तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। और थोड़े एडवांस क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। जैसे मान लो ये आपका पाइप है, ठीक है, और इस पाइप का आपने एक सेगमेंट उठाया, ठीक है, तो इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना दे रखा है आपको, तो इसका एरिया मान लो आपको दे रखा है ए, और इसके अंदर जो पानी बह रहा है, इसके अंदर जो पानी बह रहा है उसकी डेंसिटी कितनी दे रखी है आपको, उसकी डेंसिटी आपको दे रखी है रो दे रखी है, ठीक है। और ये जो लेंथ है ये एक बार के लिए लो आप dx, ठीक है। तो मास का मतलब क्या हो गया, तो मास का मतलब होता है density multiplied by volume, volume का मतलब हो गया A into dx, density multiplied by volume, तो वॉल्यूम ऑफ दिस सेगमेंट कितना हो जाएगा, ए इंटू डी एक्स हो जाएगा। तो यहां से मास पर यूनिट लेंथ कितना होगा, है ना। अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है तो मैं dx की जगह लेंथ लिख देता हूं, मैं dx की जगह क्या लिख देता हूं, कई बार बच्चों को इससे कंफ्यूजन हो जाता है डिफरेंशियल क्वांटिटी से, ठीक है। तो यहां पर भी आप क्या लिख दो, लेंथ लिख दो, ठीक है। तो मास पर यूनिट लेंथ जो होता है वो किसके इक्वल होता है, वो होता है रो इंटू ए के इक्वल। ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो एक फॉर्मूला और बनेगा यहां से, क्या, कि जो पावर होगी, जो पावर होगी कल को आप इसको कैसे लिख सकते हो, मास पर यूनिट लेंथ, तो उसको तो लिखा जा सकता है रो इंटू ए, ठीक है, और वेलोसिटी का क्यूब, वेलोसिटी का क्यूब मतलब हो जाएगा वी क्यूब। ये भी है आपका पावर को लिखने का एक और तरीका, ये भी है पावर को लिखने का एक और तरीका। ये चीज आप लोगों को ध्यान में रखनी है, ठीक है। आ गया सबको समझ में? अब देखो ये कहाँ काम आएगा, तो एक लास्ट क्वेश्चन अपन और कर लेते हैं, फिर मैं आपको फ्री करता हूं। ये क्वेश्चन देखो, pump is used to deliver water rate at a certain rate from a given pipe, ठीक है। तो by what amount should velocity of water, force on the water and power of motor be increased to obtain n times water from the same pipe in the same time. तो अभी हमारी जो रेट ऑफ फ्लो है, rate of flow, rate of flow का मतलब होता है mass per unit time, mass per unit time, मतलब गिवन टाइम में कितना मास फ्लो हो रहा है।
तो जो रेट ऑफ फ्लो है इसको मैं एक बार के लिए लिख देता हूं आर, ये किसके बराबर होती है? मास पर यूनिट टाइम। अब मास पर यूनिट टाइम जो है उसको मैं कैसे लिख सकता हूं? उसको मैं लिख सकता हूं मास पर यूनिट लेंथ, और लेंथ से मैंने डिवाइड किया है तो लेंथ से ऊपर मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, डिवाइडेड बाय टाइम। और मास पर यूनिट लेंथ किसके इक्वल होती है? अभी अभी देखा था, रो इंटू ए के इक्वल होती है। और लेंथ डिवाइडेड बाय टाइम किसके इक्वल होती है? वेलोसिटी we के इक्वल होती है। तो अब अगर आपको सेम टाइम में एन टाइम्स मास चाहिए तो ये तो अभी वाली रेट है, ये तो केस नंबर वन है आपका, अभी है ये रेट। अगर आपको एन टाइम्स ज्यादा पानी चाहिए तो ऑब्वियसली आपको रेट को इंक्रीज करना पड़ेगा। तो जो आपका केस नंबर टू है उसमें जो आर डैश है वो कितनी हो जाएगी? वो हो जाएगी एन टाइम्स आर। अच्छा, आर डैश का मतलब क्या होगा? पाइप तो तुमने वही यूज किया है, इसका मतलब तुम रो को चेंज नहीं कर सकते, लिक्विड तो अभी भी वही फ्लो हो रहा है, पाइप भी तुमने वही यूज किया, मतलब ए को भी चेंज नहीं कर सकते, तो पक्का तुमने किसको चेंज किया है? स्पीड को चेंज किया है। तो आर डैश में रो सेम रहा, ए सेम रहा, सिर्फ और सिर्फ क्या बन गया? वी डैश बन गया, वेलोसिटी को आपने चेंज कर दिया। और यहां पर क्या हुआ? एन तो था ही पहले से, और आर कितना था आपका? Rho into A into V था, रो ए से रो ए कट गया, तो वी डैश कितना आ जाएगा आपका? एन टाइम्स वी। तो ये तो बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड हो गया कि सर अगर हमें एन टाइम्स ज्यादा पानी चाहिए सेम पाइप से, तो हमें वेलोसिटी को क्या करना पड़ेगा? एन टाइम्स इंक्रीज करना पड़ेगा। अब वेलोसिटी को चलो एन टाइम इंक्रीज कर दिया, अब बात करते हैं किसकी? Force ऑन द वाटर। अब force का मतलब क्या होता है? एफ डैश जो होगा वो किसके इक्वल हो जाएगा? एफ डैश किसके इक्वल हो जाएगा? तो यहां इस वाले केस में force कितना था? तो force होता है आपका, अगर आपको याद हो तो force होता है आपका m इंटू ए, एक्सेलरेशन, यानी कि mass into velocity divided by time, ठीक है, mass into velocity divided by time. Again थोड़ा सा इसको रीअरेंज करते हैं, तो मैं क्या करूंगा, लेंथ से इसको डिवाइड कर दूंगा, क्योंकि मास पर यूनिट लेंथ की टर्म्स में मैं बात करना ज्यादा पसंद करता हूं, और डिवाइड किया है तो लेंथ से मैं इसको क्या कर दूंगा, मल्टीप्लाई भी कर दूंगा। तो ये लेंथ डिवाइडेड बाय टाइम जो है ये तो बन जाएगा आपका वेलोसिटी, वेलोसिटी बन गया। तो force को लिखा जा सकता है, अगर आप चाहो तो force को लिखा जा सकता है mass per unit length which is nothing but rho into A, और वेलोसिटी तो पहले से ही था, एक और वेलोसिटी आ गया तो यहां पर आ जाएगा वेलोसिटी का स्क्वायर।
तो अगर आपने वेलोसिटी को एन टाइम्स इंक्रीज कर दिया, ये दोनों तो चेंज होंगे नहीं, तो पक्का force भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो एफ डैश जो होगा वो हो जाएगा rho into A times V dash का स्क्वायर, और वी डैश कितना है, खुद एन टाइम्स वी है, तो इसका स्क्वायर कर दिया तो ये आ जाएगा आपका N square times rho into A into V square, मतलब N square times force F. जो पहले force लग रहा था उसकी तुलना में अब आपका नया force भी कितना हो गया, एन स्क्वायर टाइम्स हो गया। और अभी अभी पावर के बारे में तो बात करी थी कि पावर जो होती है वो किसके इक्वल होती है, rho into A into velocity का क्यूब, मतलब वी डैश का क्यूब हो गया। वी डैश खुद किसके इक्वल, एन टाइम्स वी के, तो ये हो जाएगा rho into A N times V का हो गया क्यूब, तो ये हो जाएगा N cube times rho into A into V cube, ये पहले वाली पावर हो गई, तो N cube times power P. याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जब आप सेम पाइप से एन टाइम्स ज्यादा पानी निकालना चाहते हो सेम टाइम के अंदर, तो आपको क्या क्या करना पड़ता है, स्पीड को एन टाइम्स इंक्रीज करना पड़ता है, force को एन स्क्वायर टाइम्स इंक्रीज करना पड़ता है जो इंजन से आप धक्का लगा रहे हो, और जो इंजन से आप पावर दे रहे हो उसको आपको एन क्यूब टाइम्स इंक्रीज करना पड़ता है। मान लो आपको डबल पानी निकालना है सेम टाइम के अंदर, तो आपको आठ गुना ज़्यादा पावर का इंजन यूज करना पड़ेगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चंस पूछे जाने के चांसेस आजकल बनते हैं पावर के ऊपर। फिलहाल आज का लेक्चर यहीं पर करते हैं समाप्त। उम्मीद करता हूं लेक्चर हर लेक्चर की तरह बहुत ही जानदार रहा होगा, शानदार रहा होगा। ये तो आप कमेंट्स के अंदर मुझे बता ही दोगे। मिलता है अपन नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए tata bye bye, see you all in next class. जय हिंद।